फिजियोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको फर्स्ट ईयर में भी काम में आता है, सेकंड ईयर में जब आप फार्माकोलॉजी पढ़ रहे होते हैं तो ड्रग किस मैकेनिज्म से एक्ट करती है उसमें भी फिजियोलॉजी इंपॉर्टेंट है। फिर अल्टीमेटली फाइनल ईयर में जब आप बीमारियों से जूझ रहे होते हैं, जब आप मेडिसिन पढ़ रहे होते हैं, तब भी आपको पैथोफिजियोलॉजी पता होना चाहिए जिससे आप बीमारी को आसान भाषा में समझ पाएँ। उसके बाद जब आप प्रैक्टिस कर रहे होते हैं तो आपको यही ड्रग देना है, यही बीमारियाँ देखना है, तो आपको पता होना चाहिए कि हाँ भैया इसकी फिजियोलॉजी क्या है। Clinical Guruji के इस ऐप में हम लोगों का ट्राई रहता है कि कैसे आपको आम भाषा में जो रोज़मर्रा की छोटी-छोटी चीज़ें हैं उसको आसान भाषा में आपको बताया जाए। तो इसलिए ही हम आज आपको पढ़ा रहे हैं न्यूरोमस्कुलर जंक्शन की फिजियोलॉजी। हेलो, मेरा नाम है डॉक्टर आकाश जायसवाल और अपन इस छोटे से 15 से 20 मिनट के लेक्चर में ये समझेंगे कि भैया न्यूरोमस्कुलर जंक्शन क्या है और इसके अप्लाइड एस्पेक्ट्स क्या हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें यह है कि अब सबसे लास्ट में अपन ये चीज़ पढ़ेंगे कि अगर ये अपने को न्यूरोमस्कुलर जंक्शन क्वेश्चन अपनी यूनिवर्सिटी एग्जाम में आता है तो अपने को इसमें कौन से पॉइंट लिखना है और क्या इंपॉर्टेंटली याद रखना है, और अल्टीमेटली अगर बीच में कुछ एमसीक्यू बन रहे होते हैं तो वो एमसीक्यू भी अपने लिए काम में आ जाएंगे। तो अपन स्टार्ट करते हैं न्यूरोमस्कुलर जंक्शन की फिजियोलॉजी। देखिए भैया, यूजुअली क्या होता है, सबसे पहली बात होता क्या है न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। न्यूरोमस्कुलर जंक्शन का मतलब क्या होता है, नर्व और मसल के बीच में बनने वाला जंक्शन। मेरे को कोई सा भी एक्शन करना है तो मेरी मसल को कॉन्ट्रैक्ट होना पड़ेगा। आम भाषा में अगर इसको समझें, अगर मेरे सामने टेबल पड़ी है, उस पर पेन रखी है, मेरे को उस पेन को हाथ से उठाना है तो मेरे ब्रेन को नर्व से सिग्नल भेजना पड़ेगा मेरी मसल को कि भैया तुम कॉन्ट्रैक्ट हो और वो पेन उठाओ। तो आपकी नर्व ने मसल को सिग्नल भेजा, तो नर्व से मसल तक सिग्नल गया कैसे? वो गया आपकी न्यूरोमस्कुलर जंक्शन से। तो अल्टीमेटली इसमें अपन क्या देख रहे हैं कि आपके स्पाइनल कॉर्ड से नर्व आई और मसल पे आके उसने जंक्शन बनाया जिससे अपना जो सिग्नल है वो ट्रांसमिट हो पाए। यूजुअली जब भी आप पढ़ते हैं नर्व, तो नर्व के अलग-अलग पार्ट होते हैं, अपन उस पार्ट में नहीं जा रहे हैं, हमारे डेंड्राइट होता है, एक्सॉन होता है। यूजुअली बस इतना पता रखो कि नर्व की एक माइलिन शीथ होती है। माइलिन शीथ का काम क्या होता है कि जो कंडक्टेंस है उसका कंडक्शन का काम होता है नर्व के सिग्नल्स का, उसको वो जल्दी कर देता है। पर अल्टीमेटली जब ये मसल के साथ साइनस बनाने जाती है, जंक्शन बनाने जाती है, तब ये जो माइलिन शीथ है ये लॉस हो जाती है। तो अल्टीमेटली अपने न्यूरोमस्कुलर जंक्शन में क्या इंपॉर्टेंट है, एक साइनेप्टिक क्लेफ्ट इंपॉर्टेंट है और प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन और पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन इन्वॉल्व है। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगेगा और आसान भाषा में समझते हैं। ये नर्व का पार्ट है और ये मसल का पार्ट है, इन दोनों के बीच में जो गैप है इसको अपन कहते हैं साइनेप्स या साइनेप्टिक क्लेफ्ट। अब इसके ऊपर वाले पार्ट को अपन क्या कहेंगे, प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन। इसके नीचे वाले पार्ट को अपन क्या कहेंगे, पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन। आसान है, इन दोनों के बीच के जंक्शन को आप मान लीजिए, कह दीजिए साइनेप्स, उसके ऊपर वाले को अपन कहते हैं प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन, उसके नीचे वाले को अपन कहते हैं पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन। तो प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन किससे बनी, नर्व से बनी। नाम से ही देखो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन, पहले क्या है नर्व, सिग्नल भी कैसे भेजना है, नर्व को मसल को भेजना है, तो इसलिए पहले क्या होगा, pre synaptic membrane is nerve, post synaptic membrane किससे बनेगी, मसल से। तो प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन नर्व का part that is axon, post मेम्ब्रेन मतलब मसल वाला पार्ट। अब इसी डायग्राम में आप एक चीज देखिए, आपको दो दो चीजें दिख रही होंगी। ये जो पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन है मतलब मसल का पार्ट है, इसमें ऐसी पाउचिंग्स हो रही हैं, थैलियां बन रही हैं। इस थैली को अपन कहते हैं सब न्यूरल क्लेफ्ट। सब न्यूरल क्लेफ्ट क्यों इंपॉर्टेंट है ये अपन आगे पढ़ेंगे, बस इसमें देख लीजिए आप, ये थैलियां बन रही हैं, ट्रफ बन रहे हैं, इस ट्रफ को अपन कहते हैं सब न्यूरल क्लेफ्ट। इसी डायग्राम में आप एक और चीज देखिए कि एक्सॉन में आपको एक कोशिका दिख रही होगी, ऑर्गेनेली दिख रही होगी। कौन सी ऑर्गेनेली है पहचानना आसान है। हाँ भैया, ये माइटोकॉन्ड्रिया है। माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है? एटीपी होता है। एटीपी क्यों इंपॉर्टेंट है अब ये अपन बताते हैं। यूजुअली नर्व से जो मसल तक सिग्नल जाना है वो सिग्नल एक न्यूरोट्रांसमीटर के थ्रू जाता है। क्या आपको पता है वो कौन सा न्यूरोट्रांसमीटर है? बिल्कुल सही, वो है एसिटाइलकोलिन। तो अल्टीमेटली एसिटाइलकोलिन के थ्रू ही अपना नर्व से मसल तक सिग्नल जाएगा। तो भैया एसिटाइलकोलिन बना कैसे? एसिटाइलकोलिन बनेगा अपने माइटोकॉन्ड्रिया से जो एटीपी बनता है उसके थ्रू। तो अल्टीमेटली माइटोकॉन्ड्रिया से एटीपी निकलेगा, जो साइटोप्लाज्म है उसमें अपना एसिटाइलकोलिन बनेगा, और ये जो एसिटाइलकोलिन बना ये जाकर तुरंत छुप जाता है इन वेसाइकल्स में। और अगले अगर अपने को नर्व से मसल तक सिग्नल भेजना है, मतलब ये वेसाइकल्स को प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन तक आना पड़ेगा, उस पर चिपकना पड़ेगा और बाहर एक्सोसाइटोसिस होके उस एसिटाइलकोलिन को बाहर निकलना पड़ेगा और ये साइनेप्स में आके अल्टीमेटली पोस्टसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन तक पहुंचना पड़ेगा और फिर उसमें एक्ट करना पड़ेगा एसिटाइलकोलिन को और अल्टीमेटली मसल का कॉन्ट्रैक्शन होगा। ये तो अपन ने ओवरव्यू दिया, अपन पूरा समझेंगे, पर आपको मैंने बताया है कि एसिटाइलकोलिन न्यूरोट्रांसमीटर है जिससे नर्व से मसल तक सिग्नल जा रहा है। कैसे बना एसिटाइलकोलिन? एटीपी के थ्रू बना और अल्टीमेटली वेसाइकल्स में जाके स्टोर हो गया। यहीं अगर अपने को समझना है तो ये जो वेसाइकल्स है ये गोल्जी अपरेटस से बनती हैं। इसका काम सिर्फ इतना है कि एसिटाइलकोलिन जो साइटोप्लाज्म में बना उसको अपने अंदर ये छुपा कर रखता है। अब अपने को ये देखना है कि ये जो वेसाइकल्स हैं इससे acetylcholine ultimately pre synaptic membrane से बाहर कैसे आया। प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन मतलब क्या, कंटिन्यू अपन पढ़ते रहेंगे बार बार तभी समझ पाएंगे। प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन मतलब नर्व की मेम्ब्रेन। तो अपन ने क्या देखा है कि भैया इसमें अगर अपने को समझना है तो this is synaptic cleft, ये है प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन और ये है पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन। ठीक है, तो प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन से एसिटाइलकोलिन जो है उसको बाहर निकलना है। एसिटाइलकोलिन कहाँ स्टोर्ड है? वेसाइकल्स में स्टोर्ड है। तो अल्टीमेटली बाहर कैसे निकला? बाहर कैसे निकलेगा? आपकी नर्व है, नर्व के पास इंपल्स आई, इंपल्स आने के बाद जैसे ही नर्व के एंड वाले पार्ट पे इंपल्स आती है तो ये जो नर्व है उसके वहां पे कैल्शियम चैनल्स होते हैं जो आप इसमें देख पा रहे हैं, this are calcium channels. ये जो कैल्शियम चैनल्स रहते हैं वो नर्व के एंड वाले पार्ट में इंपल्स आने के बाद खुल जाते हैं और जैसे ही कैल्शियम चैनल्स खुल जाते हैं कैल्शियम बाहर से अंदर की ओर चले जाते हैं प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन में, और जैसे ही कैल्शियम अंदर की तरफ गए ये वेसाइकल्स को प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन पे जुड़ने के लिए फोर्स कर देते हैं और जैसे ही ये उसके जुड़ने की तरफ फोर्स करेंगे और अल्टीमेटली जो वेसाइकल्स हैं उससे एक्सोसाइटोसिस हो जाएगा। और एक्सोसाइटोसिस का मतलब क्या होता है, जो एसिटाइलकोलिन वेसाइकल्स में छुपा हुआ था वो एसिटाइलकोलिन अब बाहर निकल जाएगा। तो अपने लिए इंपॉर्टेंट क्या है, जैसे ही इंपल्स नर्व के एंड तक आई, जो वोल्टेज गेटेड कैल्शियम चैनल्स थे वो चैनल्स ओपन होंगे। चैनल्स ओपन होने के कारण जो वेसाइकल्स हैं वो प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन से जुड़ जाएंगे, जुड़ने के बाद उसका एक्सोसाइटोसिस हो जाएगा और एसिटाइलकोलिन बाहर आ जाएगा। ये प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन में खेल हो रहा है। जैसे ही एसिटाइलकोलिन बाहर आया भैया, एसिटाइलकोलिन को बाहर आके मसल पे एक्ट करना है। अपन ने बोला presynaptic membrane is nerve, postsynaptic membrane is what? Postsynaptic membrane is muscle. तो मैंने आपको लास्ट पिक्चर में ये दिखाया था कि पोस्टसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन में सब न्यूरल क्लेफ्ट होता है। ये क्यों इंपॉर्टेंट बताया अपन ने, क्योंकि यही सब न्यूरल क्लेफ्ट में आपके रिसेप्टार्स होते हैं जिसको अपन कहते हैं acetylcholine receptors. Acetylcholine receptors का मतलब क्या कि जो एसिटाइलकोलिन नर्व से आ रहा है उसको एक्ट करने के लिए रिसेप्टार तो चाहिए होगा कि नहीं। तो रिसेप्टार जो है वो कहाँ, कहाँ होता है, वो रिसेप्टार होता है सब न्यूरल क्लेफ्ट में। अब आप यहाँ पे एक एमसीक्यू समझे, आपको एक एमसीक्यू आता है। देखिए अपन सब चीजें कोरिलेट कर रहे हैं। एमबीबीएस की फर्स्ट ईयर का पेपर हुआ तो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन में अल्टीमेटली कैसा आंसर लिखना है वो आखिरी में पढ़ेंगे। बीच बीच में जो इससे एमसीक्यू बन सकते हैं न्यूरोमस्कुलर जंक्शन से, वो एमसीक्यू को भी अपन डिस्कस करेंगे। तो एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जो आपका यहाँ बनता है वो ये बनता है भैया कि जो एसिटाइलकोलिन रिसेप्टार्स न्यूरोमस्कुलर जंक्शन में होते हैं वो कौन से टाइप के होते हैं। उसका आंसर है निकोटिनिक। तो निकोटिनिक एसिटाइलकोलिन रिसेप्टार्स जो होते हैं वो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन में होते हैं। यहीं अगर आपको एक और बेसिक चीज बताते चलूं मैं कि और कौन से टाइप के एसिटाइलकोलिन रिसेप्टर होते हैं भैया, एक और टाइप होता है उसको कहते हैं अपन मस्कैरिनिक। पर अभी अपने को इंपॉर्टेंट क्या है, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन में क्या इंपॉर्टेंट है, निकोटिनिक। एन से याद रखो, N, nicotinic is for neuromuscular junction. तो जो एसिटाइलकोलिन रिसेप्टर्स है उसमें वो कौन से टाइप वाला है, वो निकोटिनिक वाला है। तो ये पोस्टसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन है, इसमें सब न्यूरल क्लेफ्ट है और इसके अंदर आपके एसिटाइलकोलिन के रिसेप्टर्स हैं। अब एसिटाइलकोलिन का जो रिसेप्टर है वो एसिटाइलकोलिन का रिसेप्टर्स बनता है दो अल्फा चेन से, एक बीटा चेन से, एक गामा चेन से और एक डेल्टा चेन से। देखो भैया इसमें पता रखने का इंपॉर्टेंस नहीं है, बस इतना पता होना चाहिए आपको कि क्या होता है जो एसिटाइलकोलिन का रिसेप्टर है वो रिसेप्टर अलग अलग रिसेप्टर्स अपन आगे वाले फॉलोअप लेक्चर्स में पढ़ेंगे कि अलग अलग रिसेप्टर्स की एक्शंस कैसे होती हैं। बस इतना पता रखो कि ये जो निकोटिनिक एसिटाइलकोलिन रिसेप्टर्स हैं इसमें दो अल्फा चेन्स हैं, एक बीटा चेन है, एक गामा है और एक डेल्टा है। तो क्या होता है जब भी एसिटाइलकोलिन आके, अल्फा is for binding, जब भी इस अल्फा पे आकर एसिटाइलकोलिन जुड़ेगा, ए is for ए, तो अल्फा पे आके, दोनों अल्फा पे आके दो एसिटाइलकोलिन के मॉलिक्यूल जुड़ जाएंगे, तो ये जो चैनल है ये ओपन हो जाएगा। और ये चैनल कौन सा है, सोडियम चैनल है। तो ये सोडियम चैनल ओपन होगा तभी इसके थ्रू अपने सारे सोडियम्स अंदर की तरफ चले जाएंगे। यूजुअली देखो एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यहाँ अपने को पता होना चाहिए कि जब भी अपन किसी भी मसल का पोटेंशियल पढ़ते हैं तो अपने को एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट पता है, एक होता है इंट्रासेलुलर पार्ट, एक होता है एक्स्ट्रा सेलुलर पार्ट। जब भी रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल जो होता है मसल का वो अल्टीमेटली होता है माइनस नाइनटी मिली का सबसे इंपॉर्टेंट चैनल जो होता है वो इंपॉर्टेंट होता है सोडियम चैनल। तो एसिटाइलकोलिन एसिटाइलकोलिन रिसेप्टर से जुड़ा, उसने अल्टीमेटली क्या करा, सोडियम चैनल्स को ओपन किया। और एक और चीज यहां मैं आपको बताते चलूं कि ये जो चैनल्स हैं इसमें अंदर की तरफ नेगेटिव चार्जेस होते हैं। क्यों इंपॉर्टेंट है बताता हूं। एक बेसिक चीज सबको पता होती है, क्या होती है कि इंट्रासेल्यूलर जो रेस्टिंग रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल होता है वो माइनस नाइनटी मिली वोल्ट होता है। तो जब भी मेरे को अगर कॉन्ट्रैक्ट करना है मसल को, कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए मेरे को एक्शन पोटेंशियल देना पड़ेगा, और एक्शन पोटेंशियल देने के लिए मेरे को अंदर की तरफ कौन सा चार्ज भेजना पड़ेगा, क्योंकि अल्टीमेटली मेरे को अगर अपन आम भाषा में समझे माइनस नाइनटी मिली वोल्ट से मेरे को ऊपर की तरफ जाना पड़ेगा, मतलब माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट तक जाना पड़ेगा, तब जाके मेरा एक्शन पोटेंशियल आएगा। तो माइनस नाइनटी से माइनस सिक्सटी तक जाने के लिए मेरे को कौन सा चार्ज लगेगा भैया, मेरे को पॉजिटिव चार्ज लगेगा। सबसे इंपॉर्टेंट फ्री फ्लोइंग आयन कौन सा है आपका, सोडियम है। तो अगर सोडियम अंदर की तरफ आता है तभी मेरा जो मेम्ब्रेन पोटेंशियल है वो माइनस नाइनटी से माइनस सिक्सटी की तरफ जाएगा और अल्टीमेटली मेरी मसल को एक्शन पोटेंशियल मिलेगा और वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगी। तो तीन इंपॉर्टेंट जो चीजें हैं आपके पास, तीन इंपॉर्टेंट आयंस हैं, वो है सोडियम, वो है पोटेशियम और वो है क्लोराइड। तो अगर आपका सोडियम जो होता है वो एक्स्ट्रा सेल्यूलर में ज्यादा होता है, that's why जब भी चैनल खुलेंगे तो सोडियम बाहर की तरफ से अंदर की तरफ आता है। जो पोटेशियम होता है वो पोटेशियम अंदर की तरफ ज्यादा होता है, इंट्रासेल्यूलर। एक नॉर्मल नॉर्मल कंसेप्ट बता रहा हूं, फॉलोअप सीरीज में अपन एक्शन पोटेंशियल के बारे में भी ज्यादा पढ़ेंगे, आपको बस एक सार दे रहा हूं मैं कि सोडियम जो होता है वो एक्स्ट्रा सेल्यूलर स्पेस में ज्यादा होता है, पोटेशियम जो होता है वो इंट्रासेल्यूलर स्पेस में ज्यादा होता है। तो अल्टीमेटली अगर अपने को माइनस नाइनटी से माइनस सिक्सटी मिली वोल्ट्स पे जाना है तो अपने को अंदर कौन सा चार्ज ज्यादा चाहिए, अपने को ज्यादा क्या चाहिए, ज्यादा पॉजिटिव चार्ज ज्यादा चाहिए। तो तीन चार्जेस में से सोडियम, पोटेशियम, क्लोराइड, दो पॉजिटिव हैं, कौन कौन से पॉजिटिव हैं, सोडियम और पोटेशियम, और नेगेटिव कौन सा है, क्लोराइड। एक इंपॉर्टेंट चीज मैंने बता दी कि बाहर कौन क्या क्या ज्यादा है, सोडियम और क्लोराइड बाहर ज्यादा है, अंदर क्या ज्यादा है, पोटेशियम ज्यादा है। तो जब भी चैनल खुल रहा है तो अंदर की तरफ क्या आएगा, सोडियम आएगा, तभी तो मैं माइनस नाइनटी से माइनस सिक्सटी जा पाऊंगा। पहला चीज तो ये। अब आप मेरे को बोलेंगे कि चैनल खुल रहा है तो पोटेशियम बाहर क्यों नहीं जा रहा भैया? अगर अपने को पोटेशियम अंदर ज्यादा चाहिए तो पोटेशियम क्यों बाहर जाना चाहेगा? अगर मसल को एक्शन पोटेंशियल मतलब कॉन्ट्रैक्ट होना है तो उसको एक्शन पोटेंशियल माइनस नाइनटी से माइनस सिक्सटी तक पहुंचाना है ना, तो माइनस सिक्सटी तक पहुंचाना है मतलब पॉजिटिव चार्ज ज्यादा रखना है, तो पॉजिटिव चार्ज ज्यादा रखना है तो पोटेशियम अगर इंट्रासेल्यूलरली ज्यादा है तो अगर वो बाहर फेंक देगा तो फिर तो वापस अंदर माइनस ज्यादा हो जाएगा। समझ रहे हैं आम भाषा में? इसलिए फ्री फ्लोइंग कौन सा ज्यादा है, सोडियम ज्यादा है। सोडियम का कंसेप्ट समझ में आया, बाहर से अंदर क्यों आ रहा है। पोटेशियम का कंसेप्ट समझ में आया कि अंदर से बाहर क्यों नहीं जा रहा है, क्योंकि अल्टीमेटली अंदर अपने को पॉजिटिव रखना है। एक और चीज तीसरी कि भैया अगर सोडियम अंदर आ रहा है तो क्लोराइड क्यों नहीं अंदर आ रहा भैया, इस चैनल से आ सकता है ना। उसके लिए इंपॉर्टेंट है कि ये जो रिसेप्टर है इसमें ये नेगेटिवली चार्ज है, ये रिसेप्टर को जो इनसाइड है ये नेगेटिवली चार्ज है, तो जब क्लोराइड आयन अंदर आने का कोशिश कर रहा होता है तो ये क्लोराइड आयन रिपेल हो जाता है ये नेगेटिव चार्ज से। समझ में आया कि सोडियम क्यों अंदर आया, पोटेशियम क्यों बाहर नहीं गया और क्लोराइड क्यों अंदर नहीं आया। ये बेसिक बेसिक कंसेप्ट है, पर अपन ने इसको और आम भाषा में समझने का ट्राई किया। तो अल्टीमेटली अपन ने क्या देखा कि जो वसाइकल्स है उससे एसिटाइलकोलिन बाहर आया, उसने अपने एसिटाइलकोलिन रिसेप्टर जो कि निकोटिनिक वाला है उस पर एक्ट किया। निकोटिनिक वाले में दो अल्फा चेन्स है, दोनों अल्फा चेन्स पर अपने दोनों एसिटाइलकोलिन आए, उसने सोडियम चैनल को ओपन किया और सोडियम चैनल ओपन होने के कारण सोडियम अंदर आया और उसने क्या करवाया, उसने अपना एंड प्लेट पोटेंशियल दिया। देखो ए बी और सी है इसमें, सोडियम चैनल अंदर आता है, उसने अपना कुछ सिग्नल दिया, नर्व का जो एसिटाइलकोलिन आया, सोडियम अंदर आया, माइनस एट्टी माइनस नाइनटी से थोड़ा ऊपर हुआ, पर ये थ्रेशोल्ड तक नहीं पहुंचा। थ्रेशोल्ड मतलब क्या कि थ्रेशोल्ड तक अगर अपना चार्ज पहुंच जाए तो फिर अल्टीमेटली मसल कॉन्ट्रैक्ट डीपोलराइज हो सकती है। डीपोलराइजेशन का कंसेप्ट, रिपोलराइजेशन का कंसेप्ट अपन फॉलोअप लेक्चर्स में पढ़ेंगे, पर यहां पर अपन बस इतना समझते हैं कि मसल को कॉन्ट्रैक्ट होने के लिए एक थ्रेशोल्ड तक आना पड़ता है, उस थ्रेशोल्ड होने के बाद अल्टीमेटली डीपोलराइजेशन हो जाता है और मसल कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है। तो अगर अपने जैसे ही एसिटाइलकोलिन आके जुड़ता है, सोडियम चैनल खुलते हैं, सोडियम चैनल जैसे ही खुले तो अपना एंड प्लेट पोटेंशियल आता है, मतलब कुछ सिग्नल्स होते हैं कि माइनस नाइनटी से माइनस सिक्स सेवेंटी तक अपन ने पहुंचा दिया। और अगर कंटिन्यूस इस प्रोसेस में सोडियम चैनल खुलते गए खुलते गए खुलते गए और पॉजिटिव चार्ज अंदर आता गया, अगर अपन थ्रेशोल्ड तक पहुंच गए, वो थ्रेशोल्ड अगर माइनस फोर्टी पहुंच गया, मतलब ये अल्टीमेटली मसल का डीपोलराइजेशन हो सकता है। ये डीपोलराइजेशन की क्लास नहीं है, इसलिए अपन मसल का जो कॉन्ट्रैक्शन और डीपोलराइजेशन है वो आगे बढ़ेंगे। अपनी क्लास सिर्फ इतनी है कि न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे एक्शन कैसे हुआ। तो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे एक्शन कैसे हो रहा है भैया? अल्टीमेटली जो साइटोप्लाज्म में एसिटाइलकोलिन बना वो वसाइकल्स में जाके छुप गया, वो वसाइकल से जो अपना एसिटाइलकोलिन है उसको बाहर आना है। बाहर कैसे आता है? प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन मतलब नर्व, उसमें जब इंपल्स आती है तो कैल्शियम चैनल्स जो रहते हैं वो कैल्शियम चैनल्स ओपन हो जाते हैं, जिससे कि कैल्शियम अंदर की तरफ जाता है। कैल्शियम अंदर की तरफ गया प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन में, ये वसाइकल्स को प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन में जुड़ने के लिए मजबूर कर देता है। जैसे ही वसाइकल्स प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन में जुड़ा, फिर अल्टीमेटली एक्सोसाइटोसिस हो जाती है। एक्सोसाइटोसिस मतलब एसिटाइलकोलिन प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन से बाहर आ गए। This process is showing exocytosis. Exocytosis मतलब एसिटाइलकोलिन बाहर आ गए और इस एसिटाइलकोलिन को अल्टीमेटली एक्ट करना है। एक्ट करने के लिए कोई से भी न्यूरोट्रांसमीटर को रिसेप्टर लगते हैं, तो वो रिसेप्टर कौन सा हुआ? पोस्टसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन मसल पे वो रिसेप्टर है एसिटाइलकोलिन रिसेप्टर्स, उसी से जुड़ा हुआ होता है आपका वोल्टेज एक्टिवेटेड सोडियम चैनल्स। और अपन ने बता दिया है कि सोडियम चैनल में अलग अलग तरीके की चेन्स हैं, अल्फा बीटा गामा डेल्टा। दो अल्फा चेन्स पे अगर एसिटाइलकोलिन आकर बैठ गए, सोडियम चैनल खुल जाएगा। सोडियम चैनल अगर अल्टीमेटली खुला तो एंड प्लेट पोटेंशियल आया, और वो अगर इतना खुल गया कि माइनस फोर्टी तक चले जाए तो डीपोलराइजेशन करवा के मसल को कॉन्ट्रैक्ट करवा देता है। तो अल्टीमेटली नर्व से मसल तक सिग्नल में जाने के लिए सिर्फ एसिटाइलकोलिन को नर्व से मसल तक जाना पड़ेगा, और इस अमाउंट में जाना पड़ेगा कि वो अपना थ्रेशोल्ड वैल्यू तक पहुंचा दे अपने उसको बोलो अपने पोटेंशियल को और अल्टीमेटली मसल कॉन्ट्रैक्ट हो जाए। अब आपने ये चीज तो देखी भैया कि जो एसिटाइलकोलिन है वो प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन से पोस्टसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन तक आ गया। अब ये अगर कंटिन्यूस उस पर एक्ट करते रहा रिसेप्टर पे तो मसल तो हमेशा कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट में रहती है, कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट में रहेगी। क्या ऐसा होता है? मसल हमेशा आपकी कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट में रहती है क्या? ऐसा नहीं होता। क्यों? क्योंकि एक बेसिक कंसेप्ट समझो आप वापस कि जब भी आप ये डायग्राम पढ़ते हैं न्यूरोमस्कुलर जंक्शन का, इसमें एक बेसिक चीज पता रखो कि जो साइनेप्स है, साइनेप्स मतलब क्या? प्री साइनेप्टिक और पोस्ट साइनेप्टिक बीच मेम्ब्रेन के बीच की जगह। ये साइनेप्स में एक बेसल लेमिना होता है, उस बेसल लेमिना में एक एंजाइम होता है जिसको अपन कहते हैं एसिटाइल कोलिनेस्टरेज। इस एंजाइम का काम क्या होता है? इस एंजाइम का काम होता है कि ये एंजाइम एसिटाइल कोलिन को ब्रेक डाउन करवाता है अल्टीमेटली किसमें? एसिटाइल कोलिन एंजाइम में और कोलिन में। और ये कोलिन वापस जब टूट जाएगा, एसिटाइल कोलिनेस्टरेज एंजाइम क्या करता है? एसिटाइल कोलिन को तोड़ता है अलग अलग पार्ट में, एसिटाइल कोएंजाइम में और कोलिन में। और ये कोलिन जो अल्टीमेटली बना ये वापस रीअपटेक हो जाता है और अगली साइकिल में जब वापस इंपल्स आएगा नर्व में तब वापस ये कोलिन और अंदर एसिटाइल कोलिन और कोलिन वापस मिल जाएंगे और अल्टीमेटली बना देगा। देखिए आपको आम भाषा में समझाता हूं मैं क्या होता है कि आपका एसिटाइल कोलिन प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन से बन के निकल गया, ठीक है। अब ये एसिटाइल कोलिन अल्टीमेटली कंटिन्यूसली एक्ट करता रहेगा क्या? अगर कंटिन्यूसली एक्ट करता रहता तो आपकी मसल जो है हमेशा कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट में रहती, पर ऐसा नहीं होता। ये एसिटाइल कोलिनेस्टरेज एंजाइम क्या करता है, उस एसिटाइल कोएंजाइम को दो भाग में बांट देता है। कौन से कौन से भाग में? एसिटाइल कोएंजाइम और कोलिन वाले भाग में। ये एसिटाइल कोएंजाइम और कोलिन दोनों भाग में क्या होता है, अंदर आप एक चीज याद रखो, जो प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन होती है इसमें एसिटाइल कोएंजाइम तो भर भर के होता है, पर कोलिन क्या होता है थोड़ा कम होता है, इसलिए जो एसिटाइल कोलिन एसिटाइल कोलिनेस्टरेज रहता है वो एसिटाइल कोलिन को दो भाग में बांटता है, एसिटाइल कोएंजाइम और कोलिन। एसिटाइल कोएंजाइम अपन ने बताया प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन ने भर भर के, उसकी जरूरत नहीं है भैया प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन को वापस, पर कोलिन की जरूरत है, तो इसलिए जो एसिटाइल कोलिनेस्टरेज से एसिटाइल कोलिन टूटा उसका जो कोलिन है वो अल्टीमेटली वापस रीअपटेक हो जाता है। तो ultimately reuptake is also important. तो इसलिए आपको यहां से आज पता होना चाहिए कि भैया पहले जो है वो अपना प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन है, पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन है, इंपल्स आया, इंपल्स आने से कैल्शियम चैनल खुले, कैल्शियम चैनल से जो वेसिकल है एसिटाइल कोलिन बाहर आया, एसिटाइल कोलिन ने एक्ट किया, एक्ट कैसे किया अपन ने देख लिया, अल्टीमेटली एसिटाइल कोलिन टूट जाएगा, जिससे वापस क्या बन जाएंगे, एसिटाइल कोएंजाइम अलग बन जाएगा, कोलिन अलग बन जाएगा, कोलिन जो है वो वापस प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन में रीअपटेक हो जाएगा। तो जब अगली साइकिल आएगी तो वापस एसिटाइल कोलिन बनेगा साइटोप्लाज्म में और वापस वो वेसिकल में जाकर स्टोर होगा और फिर से नया सिग्नल आएगा तो वापस एसिटाइल कोलिन बाहर आ जाएगा। ऐसे अपनी मसल कॉन्ट्रैक्ट होते रहती है। तो ये बेसिक सार था। इसमें एक और चीज आपको अगर यहाँ अप्लाइड एस्पेक्ट, और आपको मैं एक और चीज बताते चलूं यहाँ पर, अगर आपको अप्लाइड थोड़ा समझना है, यहाँ पर अगर एमसीक्यू आता है तो उस एमसीक्यू में आपको देखना है कि जो एक और चीज एमसीक्यू में देखना है कि आपका एक कंडीशन होती है जिसको अपन कहते हैं मायस्थेनिया ग्रेविस।
मायस्थेनिया ग्रेविस में क्या होता है, जो आपका एसिटाइल कोलिन के रिसेप्टर्स हैं उस एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर्स के खिलाफ एंटीबॉडी बन जाती है। तो अगर एसिटाइल कोलिन के खिलाफ एंटीबॉडी बनी मान लीजिए, और ये एंटीबॉडी आकर इस पे चिपक जाए, तो आपका एसिटाइल कोलिन क्या एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर्स पे एक्ट कर पाएगा क्या? नहीं कर पाएगा। तो मसल कैसी होगी आपकी? मसल कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पाएगी, मतलब मसल पैरालिसिस हो जाएगा। तो मायस्थेनिया ग्रेविस में क्या होता है, टी सेल्स के थ्रू थाइमिक, जो थाइमस होता है, थाइमस से टी सेल की एंटीबॉडी बनती है, वो एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर पे आके जुड़ जाती है, वो एसिटाइल कोलिन को एक्ट नहीं करने देती, जिससे मसल कॉन्ट्रैक्ट नहीं होती। मसल कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुई तो क्या हुआ, मसल पैरालिसिस हो गया। और मसल पैरालिसिस हो जाएगा तो अब अपने को उसको ट्रीट करना है। तो आप ट्रीट करने में क्या देते हैं, ट्रीट करने में आप ऐसी ड्रग देते हैं जिससे अल्टीमेटली एसिटाइल कोलिन का लेवल बढ़ जाए। अपन ने क्या बोला, एसिटाइल कोलिन साइनेप्स पे आया अपनी साइनेप्टिक मेम्ब्रेन से, और एसिटाइल कोलिन एस्टरेज एंजाइम के थ्रू वो टूट गया। तो अगर एसिटाइल कोलिन एस्टरेज एंजाइम को मैं इनहिबिट कर दूं तो एसिटाइल कोलिन कुछ ज़्यादा समय तक वहां रुक पाएगा बाहर, और अल्टीमेटली वो कंपीट कर पाएगा और मसल को थोड़ा कॉन्ट्रैक्ट करवा पाएगा। तो इसलिए एसिटाइल कोलिन एस्टरेज इनहिबिटर्स होते हैं, जिसको अपन कहते हैं नियोस्टिग्मिन, फाइसोस्टिग्मिन। ये नियोस्टिग्मिन, फाइसोस्टिग्मिन का काम क्या होता है, ये एसिटाइल कोलिन एस्टरेज एंजाइम को इनहिबिट कर देता है। और जैसे ही एसिटाइल कोलिन एस्टरेज एंजाइम इनहिबिट हुआ, मतलब एसिटाइल कोलिन लंबे समय तक इस साइनेप्स के बीच में रह सकता है और फिर अल्टीमेटली कंपीट करके मसल को कॉन्ट्रैक्ट करवा सकता है। तो ये एक इसका अप्लाइड एस्पेक्ट हुआ। तो अगर अपने को आम भाषा में समझना है कि अभी तक अपन ने क्या पढ़ा, तो अभी तक अपन ने देखा कि न्यूरोमस्कुलर जंक्शन है आपको, और यहाँ पे एक क्वेरी रिजॉल्व करते चलूं मैं, इसी वाले पार्ट को अपन मोटार एंड प्लेट कहते हैं, ठीक है, इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो अपना जैसे ही एक्शन पोटेंशियल जो है वो अपने नर्व के एंड तक आया, तो there will be opening of voltage gated calcium channel. तो फिर एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड से कैल्शियम अंदर की तरफ आया, अंदर की तरफ आके उसने क्या किया, वेसिकल्स को है ओपन करवाया, और ओपन कैसे, ओपन बाद में करवाया, पहले जाके मेम्ब्रेन से जुड़वाया, मेम्ब्रेन से जुड़वाने के बाद ओपन करवाया वेसिकल्स को, और वेसिकल्स जब ओपन हुए, एक्सोसाइटोसिस हुआ, उससे एसिटाइल कोलिन बाहर आया। एसिटाइल कोलिन जैसे ही बाहर आएगा, एसिटाइल कोलिन किससे जुड़ेगा, एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स से जुड़ेगा, और एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स से जुड़ने के बाद ये क्या ओपन करेगा, ये सोडियम चैनल ओपन करेगा। सोडियम चैनल ओपन करने के बाद अपन ने देखा सोडियम कहाँ बाहर होते हैं, सोडियम बाहर ज्यादा होते हैं, इसलिए सोडियम अंदर की तरफ आएगा। और सोडियम अंदर की तरफ आया तो there will be entry of sodium channel, और जैसे सोडियम अंदर की तरफ आया तो क्या बनेगा, एंड प्लेट पोटेंशियल बनेगा। और एंड प्लेट पोटेंशियल अगर बार बार बनता रहे और थ्रेशोल्ड तक पहुंच जाए तो मसल क्या होगी, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगी because of depolarisation. ये सब अपन आगे पढ़ेंगे। और उसके बाद जब एंड प्लेट पोटेंशियल बार बार बनता रहेगा तब there will be generation of action potential, और फिर एक्शन पोटेंशियल जैसे ही बना एक्साइटेशन कॉन्ट्रैक्शन कपलिंग होगी और मसल कॉन्ट्रैक्ट होगी। देखिए एक्साइटेशन कॉन्ट्रैक्शन कपलिंग और मसल कॉन्ट्रैक्शन का पार्ट अपन फॉलो अप सीरीज में रखेंगे, पर अल्टीमेटली अपन अभी सिर्फ इतना पढ़ा कि प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन से पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन तक कैसे जो सिग्नल है वो पहुंचा। अब आपका सार सिर्फ यहां पर आता है कि एग्जाम में अगर आपको न्यूरोमस्कुलर जंक्शन का क्वेश्चन आता है तो आपको कैसे लिखना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, एग्जाम में अगर आपको क्वेश्चन आता है भैया तो आपको कैसे लिखना है हम बताते हैं। अब एग्जाम में न्यूरोमस्कुलर जंक्शन का एक इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन भी आ सकता है, शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकता है। उसमें आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या याद रखना है, सबसे पहले भैया देखो, आपको सबसे पहले लिखना है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन का मतलब क्या, इंट्रोडक्शन आप लिख रहे हैं, सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन में लिखो भाई न्यूरोमस्कुलर जंक्शन क्या होता है। Neuromuscular junction is a junction between nerve and muscle. आम आम भाषा ऐसे ही समझाना होता है एग्जामिनर को आपको, इधर जंक्शन बिटवीन नर्व और मसल। फिर उसके बाद उसके आप पार्ट्स को डिस्क्राइब करेंगे। दूसरा पार्ट, दूसरा, दूसरा पॉइंट क्या लिखेंगे आप एग्जाम में इंट्रोडक्शन के बाद, पार्ट्स एंड डायग्राम। देखिए हमेशा आपकी यूनिवर्सिटी एग्जाम में याद रखिएगा थ्योरी से ज्यादा आपके डायग्राम्स इंपॉर्टेंट है। जितना आप डायग्राम बनाएंगे उतना आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा और उतने ब्राउनी पॉइंट्स आपके लिए करेक्ट करेगा वो। तो पार्ट्स में आपको क्या बताना है, पार्ट्स में आपको बताना है भैया pre synaptic membrane, post synaptic membrane. Post synaptic membrane में आपको सब न्यूरल क्लेफ्ट बताना है, जो मैंने बताया सब न्यूरल क्लेफ्ट क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसी पे एसिटाइलकोलिन के रिसेप्टर्स है। साइनेप्टिक क्लेफ्ट क्यों इंपॉर्टेंट, जो साइनेप्टिक क्लेफ्ट है बीच का साइनेप्स है वो क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसी में एसिटाइलकोलिन एस्टरेज के एंजाइम्स हैं। तो ये आपको पूरा डायग्राम बनाना है। तो अल्टीमेटली आपको क्या करना है, अल्टीमेटली आपको डायग्राम बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको पार्ट्स का आपने बनाया, डायग्राम बनाया। तीसरा आपको शो करना पड़ेगा, एक और डायग्राम बनाओगे आप, कौन सा वाला, एक डायग्राम बनाओगे आप सोडियम चैनल वाला, चेन्स वाला मैंने डायग्राम बनाया था वो। तो आपके जितने डायग्राम्स बनाएंगे उतना एग्जामिनर को पता चलेगा कि हाँ आपको इस चीज के बारे में नॉलेज है। और तीसरी चौथी चीज आप करेंगे इसमें, अल्टीमेटली आप बनाएंगे फ्लो चार्ट। फ्लो चार्ट कौन सा वाला, जो अपन ने लास्ट में पढ़ा। लास्ट में क्या पढ़ा कि भैया एक्शन कैसे हुआ, एसिटाइलकोलिन वेसिकल जो, जो अपने सिग्नल है वो अपना सिग्नल जो है वो एक्सॉन के लास्ट तक पहुंचा, इंपल्स आई, इंपल्स ने जो कैल्शियम के चैनल्स हैं उसको ओपन किया, कैल्शियम चैनल जब ओपन हुआ भैया तो कैल्शियम अंदर गया, कैल्शियम अंदर गया तो वेसिकल्स प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन में जुड़े, जुड़े तो फिर क्या हुआ, जुड़े तो फिर जो एक्सोसाइटोसिस हुआ, एसिटाइलकोलिन का, एसिटाइलकोलिन का एक्सोसाइटोसिस हुआ तो एसिटाइलकोलिन बाहर आया, एसिटाइलकोलिन बाहर आया, उसने एसिटाइलकोलिन रिसेप्टर पे पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन पे एक्ट किया, उसे सोडियम के चैनल को खोला, सोडियम के चैनल खोलने से एंड प्लेट पोटेंशियल बना और अल्टीमेटली क्या बना, एक्शन पोटेंशियल बना और मसल कॉन्ट्रैक्ट हो गई। तो ये फ्लो चार्ट अगर आप बनाएंगे तो एग्जामिनर को समझाने में भी आसान होगी, आपको लिखने में भी आसान होगी। और अल्टीमेटली आपको आजकल क्या है, आपको जो एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं वो कैसे मिलते हैं, आपको एक्स्ट्रा पॉइंट मिलते हैं क्या फर्स्ट ईयर बेसिक साइंसेस से आप अप्लाइड एस्पेक्ट पढ़े तो अप्लाइड एस्पेक्ट्स में आपको क्या शो करना है, अप्लाइड एस्पेक्ट में उनको बताना है कि भैया आपको क्या क्या पता है इसके बारे में। अप्लाइड एस्पेक्ट में आपको एक इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो मैं अभी से बता दे रहा हूं। अप्लाइड एस्पेक्ट में आपको बताना चाहिए कि भाई मायस्थेनिया ग्रेविस क्या होता है उनको बता दो, नियोस्टिग्मिन फाइसोस्टिग्मिन के बारे में बता दो, ये सब आपको बताना है, ठीक है। तो अल्टीमेटली अपन क्या करेंगे, आपको सबसे पहले इंट्रोडक्शन देना है। इंट्रोडक्शन देने के बाद एक आम डायग्राम बनाना है। सबसे पहला डायग्राम आप ये वाला बना दें। सबसे पहले डायग्राम में आप दिखा रहे हैं भैया कि जो जो अपने नर्व का एक्सॉन है वो मसल पे जाके जुड़ रहा है। दूसरा डायग्राम आप कौन सा बना दे, दूसरा डायग्राम आप ये वाला बना दोगे जिसमें क्या दिख रही है, प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन दिख रही है, पोस्टसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन दिख रही है, सब न्यूरल क्लेफ्ट दिख रहा है। इसी में आप एसिटाइलकोलिन के रिसेप्टर बना देना।
तीसरा डायग्राम आप कौन सा बनाओगे, ये बनाओगे जिसमें आपको क्या दिख रहा है, एसिटाइलकोलिन के रिसेप्टर्स भी दिख रहे हैं और एसिटाइलकोलिन के रिसेप्टर्स से क्या जुड़ा हुआ दिख रहा है, वोल्टेज गेटेड सोडियम चैनल दिख रहे हैं। फिर अल्टीमेटली आप क्या करोगे, अल्टीमेटली आप लास्ट में ये डायग्राम भी बना दोगे जिससे क्या आप दिखा रहे हो कि हाँ भैया जो सोडियम चैनल हो रहे हैं सोडियम क्यों अंदर आ रहा है और बाकी क्यों नहीं आ रहा है, अपने सब कंसेप्ट देख लिया है। उसके बाद आपको अल्टीमेटली क्या करना है, ये भी दिखाना है कि टूट कैसे रहा है एसिटाइलकोलिन, तो ये एसिटाइलकोलिन एस्टरेज वाला डायग्राम भी अगर आप बना देंगे तो आपको एक्स्ट्रा पॉइंट दे देगा। और अल्टीमेटली आपको फ्लो चार्ट बनाना है। फ्लो चार्ट ये है, आप देख सकते हैं अपन ने पूरी प्रोसेस बार बार पढ़ ली है। और आखिरी में आपको अप्लाइड एस्पेक्ट पढ़ना है। अप्लाइड एस्पेक्ट्स के लिए अपन आगे वाली क्लासेस में और अप्लाइड एस्पेक्ट समझेंगे न्यूरोमस्कुलर जंक्शन के। तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा। इस छोटे से लेक्चर में अपन ने बहुत कुछ पढ़ने का ट्राई किया, पर आपको ये कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए कि आपको ये कैसा लगा और आप ऐसे कौन से टॉपिक्स और हैं जो पढ़ना चाहेंगे फिजियोलॉजी से related. Thank you very much.